नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके प्यारे YouTube channel ace of the race पाठशाला में, और मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त शशांक, और स्वागत करता हूं आपका। और आज हम कवर करने वाले हैं अपना division का पार्ट। ठीक है दोस्तों, मल्टीप्लिकेशन हो गया, सब्ट्रैक्शन हो गया, एडिशन हो गया, इजी लगा, अच्छा लगा, सपोर्ट कर रहे हो, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ सीखते हैं नया। आज सीखेंगे हम क्या? division. क्या सीखेंगे दोस्तों? आज सीखेंगे division, जिसको आप क्या बोलते हो, या तो बोलते हो डिवाइड या फिर बोलते हो उसको भाग। ठीक है दोस्तों, इसके पीछे लॉजिक क्या है, division होता क्या है। मान लो आपके पास कोई नंबर है 42 लिखा है और इसको डिवाइड करना है आपको 6 से। दोस्तों वो बोलता है 42 को डिवाइड कर दो 6 से। इसका बेसिक मतलब क्या होता है कि आपको 42 को 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देना है। ठीक है, तो आपको कैसे करना है, अब देखो, एक बार 6 एक पार्ट, एक बार 6 12, एक बार 6 18, फिर एक बार 6 लिखा कितना हो गया 24, फिर एक बार 6 लिखोगे 30, फिर एक बार 6 लिखोगे तो कितना आ जाएगा 36, और एक बार और लिखा तो आ गया आपका 42। तो ये कितने हो गए 1 2 3 4 5 6 और 7 हो गए। और कितने पार्ट्स में डिवाइड हो गए ये 7 इक्वल पार्ट्स में। तो आपका आंसर क्या आ जाता है, आपका आंसर आता है 7। तो अगर हम सिक्स फोर्टी टू को 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे तो कितना आंसर आएगा 7। अब दोस्तों देखो, लोग आपको division कैसे भी सिखाते हो, मैं अपने तरीके से सिखाऊंगा और division आपको आ भी जाएगा। division के दो पार्ट्स हैं, आपका division है उसके दो पार्ट्स हैं। अब कोई कैसे भी सिखाएगा, बट आप यहाँ देखिए ध्यान से। फर्स्ट पार्ट में आता है आपका कंप्लीट division, सेकंड में आता है इनकम्प्लीट division. दोस्तों कंप्लीट division में क्या होता है, आपके divisibility rules लगेंगे और आपका जो आंसर आएगा उसमें डेसिमल डिजिट्स नहीं होंगी, डेसिमल नहीं होते आपके कंप्लीट division में। बट जो इनकम्प्लीट division होगा, जो इनकम्प्लीट division होगा उसमें आपका डेसिमल डिजिट आएंगी और divisibility रूल आपका कोई भी अप्लाई नहीं हो पाएगा उसके अंदर। चलो तो पहले सीखेंगे हम कंप्लीट division. क्या सीखने वाले हम? कंप्लीट division. दोस्तों क्या सीखेंगे? कंप्लीट division. तो कंप्लीट division में हमें डिविजिबिलिटी, दोस्तों देखो नंबर तो कहाँ से रेंज करते हैं, 1 से लेकर 9 तक की रेंज करते हैं, तो हमें इनकी ही डिविजिबिलिटी सीखनी है। उससे ऊपर एडवांस चैप्टर्स में सिखाऊंगा, अभी सिर्फ 9 तक की डिविजिबिलिटी सीखेंगे और उनसे क्वेश्चंस करेंगे। दोस्तों जैसे क्वेश्चन लिखा आपका, फर्स्ट आपको 2 से डिवाइड करना है। 2 की डिविजिबिलिटी होती है कि जो आपका यूनिट प्लेस है उस पर क्या होना चाहिए, आपकी डिजिट कैसी होनी चाहिए, इवन डिजिट होनी चाहिए। इवन डिजिट का मतलब जो टू की टेबल में आती है, जैसे टू फोर सिक्स एट। ठीक है दोस्तों, आप पूछोगे यूनिट डिजिट क्या होती है, जैसे लिखा है आपके पास कोई भी नंबर ट्वेंटी सिक्स, तो ये जो राइट मोस्ट डिजिट होती है ये आपकी होती है यूनिट डिजिट। अब इसमें देखो सिक्स है, सिक्स टू की टेबल में आता है, इजीली डिवाइड हो जाता है, टू थ्री जा सिक्स, तो ये नंबर भी टू से डिवाइड हो जाएगा। ये आपकी डिविजिबिलिटी है किसकी, टू की। आज समझ गए दोस्तों। अब करते हैं थ्री की। थ्री में क्या होता है, थ्री की डिविजिबिलिटी बहुत ईजी होती है। मान लो कोई नंबर लिखा है नाइन टू वन, अब इसकी डिविजिबिलिटी चेक करनी है, थ्री से कम्प्लीटली डिवाइड होगा या नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली जितने डिजिट है उनको ऐड कर लो, one nine plus two plus one कितना आ गया, ट्वेल्व। चेक कर लो ये थ्री की टेबल में आता है, आता है तो ये पूरा नंबर डिविजिबल है थ्री से। समझ आया दोस्तों। चलो आगे देखते हैं, फोर पे आ जाते हैं दोस्तों। फोर पे क्या होता है, फोर में मान लो कोई नंबर लिखा है फोर टू और एट। अब ये जो ये वाले प्लेसेस है, लास्ट टू प्लेस, इन पे जो भी नंबर है वो आपका फोर की टेबल में आना चाहिए। ठीक है दोस्तों, या फिर फोर से डिवाइड हो जाना चाहिए कम्प्लीटली। तो आपको पता लग जाएगा पूरा नंबर फोर से डिवाइड होता है या नहीं होता। अब फोर्टी तक तो कोई दिक्कत नहीं है ना, फोर्टी तक तो हो जाएगा। अब बात आ गई फोर्टी फोर की। अगर टू डिजिट का नंबर है तो सिर्फ यूनिट प्लेस देखोगे, उससे ऊपर है तो आपको यूनिट और टेंस दोनों प्लेस देखने, अपने इकाई का स्थान और दहाई का स्थान, ये दोनों स्थान देखने और इन पे देखना है कि ये फोर से डिवाइड होता है या नहीं होता। ठीक है दोस्तों, तो आपके डबल डिजिट में तो ये फर्स्ट वाला तो हो जाएगा फोर से इजीली, ये क्या हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर। ठीक है, अब कोई अगर बड़ा नंबर हो, मान लो लिखा है सेवन नाइन टू एट, अब इसमें कैसे करोगे, ये इकाई का स्थान, ये दहाई का, ये वंस का और ये टेंस प्लेस। अब इनको उठा लो और लिख दो यहाँ पर, ये कितना आ गया twenty eight, twenty eight seven four की टेबल में आता है, कितने पे आता है, सेवन पे आता है, तो ये पूरा नंबर भी फोर से डिवाइड हो जाएगा। चलो आगे बढ़े, अब है फाइव। अब फाइव में क्या होता है दोस्तों, जो आपका यूनिट प्लेस है उस पर आना चाहिए जीरो या फिर फाइव। ठीक है, जैसे नंबर लिखा है फाइव फाइव जीरो, तो इसका यूनिट प्लेस पे क्या है जीरो। अगर इसकी जगह होता फाइव फाइव थ्री तो ये डिवाइड नहीं होगा, बट ये डिवाइड हो जाएगा। अब अदर देन जीरो और फाइव कोई भी डिजिट आएगी आपके यूनिट प्लेस पे तो वो डिवाइड नहीं होगा फाइव से। समझ आ गई फाइव की डिविजिबिलिटी। चलो अब जल्दी जल्दी सीखते हैं सिक्स की डिविजिबिलिटी। दोस्तों कोई भी नंबर सिक्स से डिविजिबल तभी होगा जब वो टू और थ्री आपके इन दोनों नंबर से डिविजिबल है। इन दोनों से अगर वो पूरा पूरा भाग जा रहा है तभी वो सिक्स से डिवाइड होगा। अब दोस्तों देखो, जैसे लिखा है आपके पास टू टू और टू। अब इसको चेक करना है आपने टू के लिए। टू के लिए कैसे करोगे, यूनिट प्लेस देख लोगे, यूनिट प्लेस पे इवन नंबर आ गया तो ये टू से डिवाइड, टू से डिवाइड हो जाएगा। अब थ्री के लिए क्या करोगे, two plus two plus two करोगे, कितना आ गया, सिक्स आ गया। ठीक है, तो ये थ्री की टेबल में आता है तो ये थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा और ये पूरा नंबर आपका सिक्स से भी डिविजिबल है। समझ आई सिक्स की डिविजिबिलिटी। अगर नंबर दो और तीन, टू और थ्री दोनों से ही डिवाइड होता है तो नंबर सिक्स से भी डिविजिबल है। अब देखते हैं सेवन के लिए। दोस्तों सेवन की थोड़ी सी डिफिकल्ट या फिर ट्रिकी बोल सकते हो, बट आपको इसको ध्यान से देखना है। अब देखो, मान लो कोई नंबर लिखा है सेवन, टू और थ्री, इतना समझ आया? तो जो लास्ट डिजिट है ना उसको कर दो डबल, कितना आ गया सिक्स। ठीक है, और इसको कर दो सेवेंटी टू में से माइनस। अब इसको माइनस करोगे तो जितना नंबर आएगा, कितना नंबर आएगा जल्दी बोलो जल्दी, सिक्सटी सिक्स। ये सेवन से डिवाइड नहीं होता तो ये नंबर भी सेवन से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, तो इसकी जगह लेते हैं हम सिक्सटी थ्री ले लो। ठीक है दोस्तों, अब इसको डिवाइड कर दो किससे, मल्टीप्लाई कर दो टू से, आंसर आया सिक्स, सिक्स माइनस सिक्स कितना आ गया जीरो। अगर जीरो भी आता है, ये इसका एक्सेप्शनल केस है, तो भी ये क्या होगा सेवन से डिवाइड हो जाएगा। समझ आया दोस्तों, तो भी ये सेवन से डिवाइड हो जाएगा। अब लेते हैं हम नाइन्टी वन। अब देखो वन को करो टू से मल्टीप्लाई, कितना आया टू आया, नाइन में से कर दो माइनस, कितना बचा सेवन बचा, सेवन से डिविजिबल है तो आपका नाइन्टी वन भी सेवन से डिविजिबल होगा। समझ आया दोस्तों। अब एट, एट की डिविजिबिलिटी सेम है फोर की तरह, बट इसमें क्या देखना है, ये जो लास्ट थ्री नंबर्स होते हैं ये देखने हैं। अगर ये आपके एट से डिवाइड हो जाते हैं तो आपका बचा हुआ पूरा नंबर भी एट से डिवाइड होगा। ठीक है, समझ आया इतना। चलो नाइन की डिविजिबिलिटी देखते हैं। अब नाइन की डिविजिबिलिटी सेम एज थ्री, जैसे थ्री में सारी डिजिट ऐड करके चेक करना है थ्री की टेबल में आता है या नहीं आता, ऐसे ही नाइन के लिए मान लो लिखा है सेवन टू और नाइन। अब इनको ऐड कर लो, seven plus two plus nine कितना हो जाएगा, सिखाया था ना नौ और सात सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, और ये आता है आपकी नाइन की टेबल में, तो ये नंबर भी डिविजिबल होगा नाइन से। और ये नाइन की क्या है, एक तरीके से क्यूब है, इसका क्यूब रूट करोगे तो क्या निकल के आएगा आपके पास, नाइन निकल के आएगा। दोस्तों क्यूब रूट भी सीखेंगे, बट अभी पहले डिवाइड सीख लेते हैं। तो डिविजिबिलिटी आपको समझ आ गई, अच्छी तरह समझ आई दोस्तों। इसके लिए कोई भी ऐसी ट्रिक नहीं निकल के आती है कि आपको मैं कह दूं एक सेकंड में डिवाइड कर लोगे, दो सेकंड में कर लोगे, पाँच में कर लोगे। मैं फॉल्स क्लेम बिल्कुल भी नहीं करूंगा, लॉजिक के साथ आपको समझाता चलूंगा जैसे आपकी डिविजिबिलिटी है, division है, कैसे करना है।
ईजी कर दूंगा, बट ट्रिक नहीं बताऊंगा कोई भी कि आप वहाँ जाकर यहाँ तो सीख लो, हाँ बहुत अच्छा, और वहाँ जाकर कंफ्यूज हो जाओ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करूँगा। आज डिविजिबिलिटी सिखाई है, नेक्स्ट में टैक्टिक्स सिखाऊंगा कि आपको फास्ट कैसे करनी है अपनी कैलकुलेशन। ठीक है दोस्तों, till then bye bye, take care, good luck, all the best. ध्यान रखें अपना और चैनल को कर लें सब्सक्राइब। और भी वीडियोस आने वाली हैं basic maths स्पीड सीरीज में। SPEED BOOSTER है दोस्तों, स्पीड तो बूस्ट होगी। आप देखना जब आप पूरी सीरीज कंप्लीट कर लोगे तो आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। Bye bye, thank you.